आइए अब हम ये देखते हैं कि जो आपने कक्षा दसवीं में जो बातें पढ़ी थी, उसके आगे हम लोग उस अवधारणाओं का उपयोग करते हुए सरल रेखा की जो अवधारणा है, जिसका अर्थ ये होता है कि एक सरल रेखा को बीजगणित के रूप में हम किस प्रकार से समझ सकते हैं, उसे समझने के लिए जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण अवधारणा है, जिसे हम लोग ढाल या स्लोप कहते हैं, उसकी समझ किस प्रकार से हम विकसित कर सकते हैं। एक्स वाई तल पर अगर आप कोई एक रेखा खींचते हैं तो वह रेखा एक्स अक्ष से दो कोण बनाती है, जो परस्पर संपूरक होते हैं। आप चित्र में भी देख सकते हैं, कोई सरल रेखा एक्स अक्ष के धनात्मक दिशा, यहाँ धनात्मक दिशा का अर्थ यह है कि घड़ी की उल्टी दिशा, जिसे हम अंग्रेजी में एंटी क्लॉकवाइज भी कहते हैं, घड़ी की उल्टी दिशा से कोई सरल रेखा एक्स अक्ष पे जो कोण बनाती है उसे सरल रेखा का झुकाव या इंक्लिनेशन कहते हैं। एक सरल रेखा एक्स अक्ष से दो कोण बनाती है, ये कोण परस्पर संपूरक होते हैं। चित्र में आप देख सकते हैं कि एक सरल रेखा एक्स अक्ष के साथ नीले और लाल रंग के जो कोण बना रही है वो परस्पर संपूरक हैं। एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा से जो कोण बनाया जाता है उसे सरल रेखा का झुकाव कहते हैं। यह झुकाव शून्य अंश से 180 अंश तक हो सकता है। चित्र में आप देखें कि किस प्रकार एक सरल रेखा शून्य अंश से होते हुए 180 अंश तक घूमती है और ये जो कोण है वो झुकाव आप पर जो है लगातार बदलता जाता है। यदि कोई सरल रेखा एक्स अक्ष के समांतर है तो उसका झुकाव शून्य डिग्री होता है। ये चित्र में आप देख सकते हैं। इसी प्रकार चित्र में यह भी दिखाया गया है कि अगर कोई सरल रेखा वाई अक्ष के समांतर है तो उसका झुकाव 90 अंश का होता है। यदि थीटा किसी सरल रेखा का झुकाव है तो टेन थीटा उस सरल रेखा का ढाल या प्रवणता होती है, जिसे अंग्रेजी में स्लोप भी कहा जाता है। प्रायः प्रवणता को अंग्रेजी के एम अक्षर से दर्शाया जाता है। आप यह समझ सकते हैं कि यदि किसी रेखा का झुकाव 90 अंश का है तो उसकी ढाल या प्रवणता परिभाषित नहीं हो सकती, क्योंकि टेन 90 डिग्री अपरिभाषित होता है।
साथ ही साथ यहाँ यह भी स्पष्ट है कि x अक्ष का ढाल शून्य होगा क्योंकि x अक्ष अपने आप से शून्य अंश का कोण बना रहा है, अतः उसका जो झुकाव है वह शून्य अंश का है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि x अक्ष का जो ढाल है वो शून्य होता है।